They diagnosed me with, um,
Doctors ने पाया मेरे शरीर में एक दुर्लभ किस्म का ट्यूमर है। मैं पिछले करीब पाँच महीने से हर हफ्ते कीमोथेरेपी करवा रहा हूँ। ये बहुत दर्दनाक है।
and I've been undergoing weekly chemotherapy for about five months now.
पिछले साल दिसंबर में कीमोथेरेपी शुरू होने के बाद से हावर्ड स्कूल नहीं जा पा रहे हैं। ये बात उन्हें बहुत खल रही है, लेकिन ऐसा तब तक था जब तक ये av howard से नहीं मिले थे, जो एक इंटरैक्टिव रोबोट है। वो तब क्लास जाता है जब असली हावर्ड कीमो के बाद क्लास नहीं जा पाते।
इस पर एक कैमरा लगा है। मैं उसे अपने लैपटॉप से लिंक कर देता हूँ। मैं ऐप खोलकर क्लासरूम देख सकता हूँ और जब मैं ऐसा करता हूँ तो ये फ्लैश करने लगता है, जिससे टीचर को ये पता चल जाता है कि मैं कुछ पूछना चाहता हूँ या किसी चीज़ का जवाब देने की कोशिश कर रहा हूँ।
छात्र एक क्लास से दूसरी क्लास में जाते वक्त इस रोबोट को साथ ले जाते हैं ताकि असली हावर्ड अस्पताल से या फिर घर से हर क्लास का हिस्सा बन सके।
ये बहुत अच्छा लगता है क्योंकि हम एक अच्छे मकसद के लिए एक अच्छा काम कर रहे हैं और उसकी मदद कर पाना सम्मान की बात है।
जब आप इसे ऑन कर कॉरिडोर में लेकर जाते हैं तो सब कहते हैं, ओ hi av Howard, hi av Howard, जो देखने में बड़ा अच्छा लगता है।
ये लंदन की चैरिटी संस्था मोमेंटम की पहल थी जिसने हावर्ड के साथ मिलकर उनकी मुश्किल का हल निकाला।
हमने पहले परिवार से समझने की कोशिश की कि वो क्या चाहते हैं। हावर्ड की मांग थी कि वो अपनी पढ़ाई कर सके, जिसके बाद हम इसे चार्टवेल चिल्ड्रन कैंसर ट्रस्ट के पास लेकर गए, जिन्होंने ये रोबो दिया।
स्कूल में टीचर्स और छात्रों के साथ रोबोट ट्रेनिंग लागू करने के बाद अब स्कूल का मानना है कि और भी छात्रों की मदद करने के लिए ये एक समाधान हो सकता है।
जिन बच्चों को इस तरह के इलाज की जरूरत होती है, इसमें सिर्फ ये बात नहीं है कि वो पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं, उनके मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। जो बच्चे किसी भी वजह से शिक्षा हासिल नहीं कर पा रहे हैं, उन सब के लिए ये रोबो बहुत कारगर साबित होने वाला है।
It's made a really
ये मेरे जैसे बच्चे के लिए, जिनके लिए स्कूल बहुत मायने रखता है, बहुत काम की चीज़ है।
Like their school.